परिचय। बच्चों, आज हम जीव तथा उनकी समष्टियों के बारे में सीखेंगे। क्या कोई मुझे बता सकता है कि जीव क्या होते हैं?
सर, जीव सजीव प्राणी होते हैं जो उद्दीपन की प्रतिक्रिया करने, प्रजनन, वृद्धि करने में सक्षम तथा समस्थैतिक होते हैं।
सही कहा रिया। और जीवों के उदाहरण हैं स्तनधारी, पक्षी, जीवाणु, कवक इत्यादि। लेकिन सर, हम उनकी समष्टि को कैसे परिभाषित करते हैं? अच्छा प्रश्न है राजेश। हम जानते हैं कि जीवों की समष्टि में कुछ विशेषताएँ होती हैं। इन विशेषताओं के आधार पर हम जीवों की समष्टि को परिभाषित करते हैं। इस पाठ में आप जीव तथा उनकी समष्टियों के बारे में सीखेंगे। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएँगे। प्रमुख अजैव कारकों की चर्चा करना। अजैव कारकों के प्रति अनुक्रियाओं का वर्णन करना। अनुकूलन का वर्णन करना। समष्टि एवं इसके लक्षणों को परिभाषित करना। समष्टि वृद्धि की चर्चा करना। वृद्धि मॉडल की व्याख्या करना। जीवन वृत्त विभिन्नताओं की चर्चा करना। समष्टि पारस्परिक क्रियाओं की व्याख्या करना। जीव और इसका पर्यावरण। प्रकृति में दो संकुल हैं, अन्योन्याश्रित पारस्परिक अभिक्रिया और परस्पर संबद्ध संस्थाएँ, जीव तथा पर्यावरण। जीव केवल उपयुक्त वातावरण में जीवित रह सकते हैं, एक दूसरे को प्रभावित कर सकते हैं तथा पर्यावरणीय कारकों के पूर्ण संकुल द्वारा प्रभावित हो सकते हैं। पारिस्थितिकी जीव विज्ञान की एक शाखा है, जो जीव तथा पर्यावरण के बीच होने वाली पारस्परिक क्रियाओं के अध्ययन से संबंधित है। जीवोम उन जीवों का एक प्रमुख पारिस्थितिकी समुदाय है, जो एक विशिष्ट जलवायु या विशाल भौगोलिक क्षेत्र जहाँ वे पाए जाते हैं, उनकी पर्यावरणीय दशा के लिए अनुकूलित होते हैं। आवास को उस स्थान के रूप में परिभाषित करते हैं जहाँ कोई जीव या जैविक समष्टि सामान्य रूप से रहता है या पाया जाता है।
प्रमुख अजैव कारक। शब्द अजैव पारिस्थितिकी तंत्र के निर्जीव या भौतिक घटकों को संदर्भित करता है। ये हैं तापमान, जल, प्रकाश, मृदा। तापमान। सभी जीव तापमान के न्यूनतम तथा अधिकतम परास के बीच जीवित रहने के लिए अनुकूलित होते हैं। पृथ्वी की सतह पर अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग तापमान होता है, जबकि कुछ जंतु तथा पौधे अत्यधिक गर्मी या अत्यधिक ठंड सहन कर सकते हैं और कुछ मध्यम तापमान वाले परास में अच्छी तरह से वृद्धि कर सकते हैं। ऐसे भी जंतु हैं जिनके शरीर का तापमान विभिन्न पर्यावरणीय स्थितियों में घटता बढ़ता रहता है। मछली और मेढक जैसे जंतु असमतापी कहलाते हैं। जंतु जो अपने शरीर के तापमान को परिवेश के तापमान के अनुसार नियंत्रित कर सकते हैं, होम्योथर्मल या समतापी कहलाते हैं। भौगोलिक प्रक्रियाओं में तापमान भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। हवाओं तथा पृथ्वी की घूर्णन के साथ साथ विभिन्न समुद्री जल के तापमान में अंतर समुद्री धाराओं को उत्पन्न करता है। जल। जल पारिस्थितिकी तंत्र का एक अजैव कारक है। सभी सजीवों को जल की आवश्यकता होती है। पृथ्वी पर जीवन के लिए जल महत्वपूर्ण है। जल घुलित गैसों जैसे कि जलीय जीवों के लिए आवश्यक ऑक्सीजन तथा जलीय पौधों के लिए आवश्यक कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन करता है और तापमान परिवर्तनों के बड़े प्रभावों को कम करने के लिए जल के निकाय ऊष्मा अभिगम के रूप में कार्य करते हैं। इस प्रकार सजीवों के लिए अधिक स्थिर वातावरण बनाने में मदद करता है। जल कोशिकाओं के भीतर एक महत्वपूर्ण जैव रासायनिक घटक भी है, जहाँ प्रकाश संश्लेषण जैसी अनेक महत्वपूर्ण प्रक्रियाओं में इसके हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन परमाणु योगदान करते हैं। प्रकाश। प्रकाश जीवों की ऊर्जा का मुख्य स्रोत है। अधिकतर पौधे प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के लिए सूर्य के प्रकाश का उपयोग करते हैं, जहाँ प्रकाश की ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा में और उसके बाद जटिल कार्बनिक पदार्थों में परिवर्तित हो जाती है। प्रकाश अन्य जैविक प्रक्रियाओं के लिए भी महत्वपूर्ण है, जैसे कि पौधों में पुष्पन, जंतुओं में दृष्टि और पक्षियों का प्रवासन। भोजन और ऑक्सीजन दोनों का उत्पादन प्रकाश पर निर्भर करता है।
भोजन स्रोत के रूप में पौधे जंतुओं के लिए अप्रत्यक्ष रूप से ऊर्जा स्थानांतरित करते हैं। प्रकाश की तीव्रता जंतुओं को प्रभावित करती है, जैसे कि उनकी त्वचा का रंग, संवेदनशीलता, दृष्टि आदि। कीट भी पुष्पों के बीच अंतर करने के लिए पराबैंगनी प्रकाश का उपयोग करते हैं। मृदा। मृदा अधिकांश स्थल आधारित पारिस्थितिकी तंत्रों के लिए बुनियादी माध्यम है। मृदा एक जटिल एवं विविध पदार्थ है। मृदा नाइट्रोजन चक्र में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, क्योंकि ये नाइट्रोजन स्थिरीकरण तथा विनाइट्रीकरण दोनों का स्थल है। मृदा अकार्बनिक खनिज तत्वों का एक प्राकृतिक भंडार है, जो सजीवों के लिए महत्वपूर्ण होते हैं। तत्व जैसे आयरन, जिंक, कैल्शियम और फास्फोरस। बेहतर मृदा में ह्यूमस नामक बहुत सारा कार्बनिक पदार्थ भी होता है, जो सजीवों से बनता है। ह्यूमस युक्त मृदा पादप जीवन को बहुत अधिक सहारा प्रदान करती है। अजैव कारकों के प्रति अनुक्रियाएँ। प्रक्रिया जिसके द्वारा जीव विविध बाह्य दशाओं के तहत अपेक्षाकृत स्थिर आंतरिक पर्यावरण बनाए रखते हैं, समस्थापन कहलाती है। आंतरोष्मी प्राणियों में उपापचय पथ और एंजाइम प्रायः लगभग सैंतीस डिग्री सेल्सियस तापमान पर सुचारू रूप से कार्य करते हैं। ये प्राणी स्थिर शरीर तापमान बनाए रखकर अपनी स्थिर उपापचयी क्रियाओं को बनाए रखने में सक्षम होते हैं। ये गर्मियों में अपने शरीर से जल के वाष्पीकरण के माध्यम से तथा सर्दियों के ठंडे मौसम में फर, पिच्छ, वसा की उपचर्म परत आदि की रोधी क्रिया द्वारा किया जाता है। इस प्रकार अंतरोष्मी प्राणी ऊष्मा की क्षति को कम करने के लिए विभिन्न प्रकार के अनुकूलन प्रदर्शित करके ठंडी स्थितियों में भी सक्रिय बने रहने में सक्षम होते हैं। नियमन। अधिकतर जीव शारीरिक क्रियाओं द्वारा समस्थापन बनाए रखने में सक्षम होते हैं और जिससे शरीर का तापमान, परासरणी, सांद्रण आदि स्थिर रहता है। अधिकतर स्तनधारी मस्तिष्क में पाई जाने वाली हाइपोथैलेमस नामक ग्रंथि के द्वारा शरीर का तापमान नियंत्रण करते हैं। इस ग्रंथि का ताप नियमन केंद्र ऊष्मा क्षति एवं उत्पादन को नियंत्रित करता है। ये केंद्र त्वचा के निकटवर्ती ग्राहियों से निकलने वाले तंत्रिका आवेगों तथा इससे होकर बहने वाले रक्त के तापमान से प्रभावित होता है।
समरूपण। जंतु या पौधे जिनके शरीर के भीतर की कुछ दशाएँ बाह्य परिवर्तनों के साथ बदलती रहती हैं, समरूपी कहलाते हैं। अधिकतर जंतु और लगभग सभी पौधे एक स्थिर आंतरिकी पर्यावरण नहीं बनाए रख सकते। उनके शरीर का तापमान परिवेशी तापमान के साथ बदलता रहता है। जलीय जंतुओं में शरीर के तरल की परासरणी सांद्रता परिवेशी जल की परासरणी सांद्रता के अनुसार बदलती रहती है। ऐसे जंतु परासरणी समरूपी कहलाते हैं। ताप नियमन ऊर्जा के संदर्भ में एक खर्चीली प्रक्रिया है। ऊष्मा क्षति या लाभ सतही क्षेत्र का कार्य है और इसलिए छोटे जंतु ध्रुवीय क्षेत्रों में नहीं पाए जाते हैं। प्रवास। इस क्रियाविधि द्वारा जीव दबावपूर्ण आवास से अस्थायी रूप से अधिक अनुकूल दूसरे आवास में चले जाते हैं। व्हेल, जो सबसे लंबी दूरी का प्रवास करती है, ग्रे व्हेल है, जो लगभग 12,500 मील का प्रवास करती है। कीट जो सबसे लंबी दूरी का प्रवास करता है, मरु टिड्डी है, जो लगभग 2800 मील का प्रवास करती है। निलंबित। वे जीव जो प्रवास नहीं कर सकते, दबाव वाले समय में अपनी उपापचयी सक्रियता को निलंबित कर देते हैं और अनुकूल परिस्थितियाँ आने पर अपनी सक्रियता को पुनः शुरू कर देते हैं। मेढकों एवं कुछ सरीसृपों, ध्रुवीय भालुओं में शीत निष्क्रियता तथा कुछ घोंघों और मछलियों में ग्रीष्म निष्क्रियता आदि निलंबन के उदाहरण हैं। अनुकूलन। किसी पर्यावरण के अधिक अनुकूल बनने के लिए जीव के व्यवहार, कार्यिकी एवं संरचना में समायोजन या परिवर्तन अनुकूलन कहलाता है। कुछ अनुकूलन हैं। सबसे महत्वपूर्ण समुदाय या कुटुंब वर्गों में एक साथ रहने की आदत। जंतु समान प्रजाति के अन्य सदस्यों के साथ समय बिताकर बहुत सारा लाभ प्राप्त कर सकते हैं। वे भोजन खोजने, शिकारियों के विरुद्ध रक्षा तथा अपने बच्चों की देखभाल करने में एक दूसरे की मदद कर सकते हैं। वृश्चिक मीन तथा पत्ती वाले मेंढक सहित जंतुओं की अनेक प्रजातियाँ अपने परिवेश से मेल करने के लिए अपना रूप बदल सकती हैं।
मरुस्थलीय पौधों में अनुकूलन। कुछ पौधे जो गूदेदार कहलाते हैं, अपने तने या पत्तियों में जल संचित करते हैं। कुछ पौधों में पत्तियाँ या छोटे मौसमी पत्तियाँ जो केवल वर्षा के बाद ही विकसित होती हैं, नहीं पाई जाती हैं। पत्तियों की कमी के कारण प्रकाश संश्लेषण के दौरान जल की हानि कम होती है। जल अवशोषित करने के लिए लंबे मूल तंत्र व्यापक रूप से फैलते हैं या भूमि में गहराई तक जाते हैं। कुछ पौधों में छोटा जीवन चक्र होता है। अंकुरण वर्षा के फलस्वरूप होता है। वृद्धि, पुष्पन और मृत्यु एक वर्ष के भीतर हो जाती है। उष्णकटिबंधीय वर्षावनों में अनुकूलन। उष्णकटिबंधीय वर्षावन। कुछ पौधे सूर्य के प्रकाश तक पहुँचने के लिए दूसरे पौधों पर अधिरोहण करते हैं। कुछ पौधे सूर्य के प्रकाश तक पहुँचने के लिए दूसरे पौधों पर वृद्धि करते हैं। वन के धरातल पर उगने वाले पुष्प जंतु परागण कार्यों को लुभाने के लिए बनाए गए हैं, क्योंकि परागण में सहायता करने के लिए वन के धरातल पर अपेक्षाकृत हवा नहीं होती है। चिकनी छाल तथा चिकने या मोम जैसे पुष्प पानी के बहने की गति बढ़ा देते हैं। समष्टियाँ। समष्टि गुण। प्रकृति में एकल व्यष्टि पृथक एकांत में नहीं रह सकता है। व्यष्टि अपनी उत्तरजीविता तथा अपनी प्रजातियों के शाश्वतीकरण के लिए प्रायः अपनी ही तरह के अन्य व्यष्टियों के साथ जुड़े होते हैं। किसी स्थान पर पाई जाने वाली प्रजाति के सभी व्यष्टि समष्टि बनाते हैं। पारिस्थितिकी में समष्टि समान क्षेत्र में रहने वाले तथा जैविक समुदाय की इकाई के रूप में कार्य करने वाले समान प्रजाति के व्यष्टियों का समूह है। किसी दिए गए क्षेत्र में उपस्थित समान प्रजाति के घोंघों का समूह समष्टि को निरूपित करता है। समष्टि गुण। घनत्व। समष्टि का आकार प्रायः इसके घनत्व के पदों में व्यक्त किया जाता है। समष्टि घनत्व दिए गए समय में किसी इकाई क्षेत्र में उपस्थित प्रजातियों की व्यष्टियों की संख्या है। गणितीय रूप से D बराबर एन बटे एस, जहाँ D समष्टि घनत्व एन एक विशिष्ट समय में प्रजातियों के व्यष्टियों की संख्या दर्शाता है और एस स्थान की इकाइयों की संख्या को निरूपित करता है।
जन्म दर। किसी क्षेत्र में जन्म लेने वालों की संख्या एवं उस क्षेत्र की समष्टि का अनुपात प्रति एक हज़ार समष्टि प्रति वर्ष के रूप में व्यक्त किया जाता है। मृत्यु दर। मृत्यु दर को उम्र या कारण के अनुसार सूचीबद्ध किया जा सकता है। किसी क्षेत्र में बढ़ने वालों की संख्या एवं उस क्षेत्र की समष्टि का अनुपात प्रति एक हज़ार प्रति वर्ष के रूप में व्यक्त किया जाता है। लिंग अनुपात। एक दी गई समष्टि में नर एवं मादा का अनुपात प्रायः प्रति सौ मादाओं पर नरों की संख्या के रूप में व्यक्त किया जाता है। समष्टि वृद्धि। समष्टि का आकार स्थैतिक प्राचल नहीं है, लेकिन ये समय के साथ बदलता रहता है, क्योंकि ये विभिन्न कारकों जैसे कि मौसमी परिवर्तनों, आहार उपलब्धता आदि पर निर्भर करता है। चार मूलभूत पराक्रम जो एक विशिष्ट क्षेत्र की समष्टि के घनत्व को परिवर्तित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, वे हैं। जन्म दर। जन्म दर एक दी गई अवधि के दौरान एक विशिष्ट क्षेत्र में जन्म लेने वालों की कुल संख्या एवं कुल समष्टि का अनुपात है। इसे बी से प्रदर्शित किया जाता है। मृत्यु दर। इसे समष्टि में मरने वालों की कुल संख्या एवं कुल समष्टि के अनुपात के रूप में परिभाषित किया जाता है। इसे डी से प्रदर्शित किया जाता है। आप्रवासन। जब लोग या जंतु किसी देश में आकर बसते हैं तो उस देश के मूल निवासी नहीं होते हैं। इसे आई से प्रदर्शित किया जाता है। उदप्रवासन। ये एक तरह से स्थानीय समष्टि से व्यष्टियों के बाहर जाने को दर्शाता है, जिसके परिणाम स्वरूप समष्टि में कमी आती है। इसे ई से प्रदर्शित किया जाता है। यदि समय t में n समष्टि घनत्व है तो समय t plus एक में इसका घनत्व है। N t plus एक बराबर n t plus b plus i minus t plus e. वृद्धि मॉडल। समय के साथ समष्टि की वृद्धि के विशिष्ट प्रतिरूप समष्टि वृद्धि मॉडल कहलाते हैं। मॉडल दो प्रकार के होते हैं, चरघातांकी मॉडल और संभार तंत्र मॉडल। चरघातांकी मॉडल। ये मॉडल इस तथ्य पर आधारित है कि कोई भी प्रजाति ज्यामितीय श्रृंखला के अनुसार संख्याओं में संभावित वृद्धि कर सकती है।
उदाहरण के लिए, यदि प्रजाति में अनतिव्यापी समष्टियाँ हैं और प्रत्येक जीव आर संतति उत्पन्न करता है तो एन पीढ़ी टी बराबर शून्य एक दो और इसी तरह आगे में समष्टि संख्या बराबर है। एन टी बराबर एन शून्य गुणा आर की घात टी। जब टी बड़ा है तो समीकरण एक चर घातांकी पराक्रम द्वारा लगभग सही अनुमान लगाया जा सकता है। एन टी बराबर एन शून्य ई की घात आर टी। यहाँ तीन संभावित परिणाम हैं। समष्टि में चर घातांकी तरीके से गिरावट आती है। समष्टि में चर घातांकी तरीके से वृद्धि होती है। समष्टि चर घातांकी मॉडल के अनुप्रयोग को परिवर्तित नहीं करती। सूक्ष्म जीव विज्ञान, संरक्षण जीव विज्ञान, कीट पालन, पादप या कीट संगरोध और मत्स्य पालन। संभार तंत्र मॉडल। संभार तंत्र मॉडल के अनुसार समष्टि वृद्धि की दर सीमित हो सकती है, अर्थात समष्टि घनत्व पर निर्भर हो सकती है। आर बराबर आर शून्य गुणा एक माइनस एन बटे के। कम घनत्व पर अर्थात एन के से बहुत ही कम है, समष्टि वृद्धि दर अधिकतम और आर शून्य के बराबर होती है। समष्टि वृद्धि दर समष्टि संख्याओं एन के साथ घटती जाती है और जब एन बराबर के तो शून्य पर पहुँचती है। प्राचल के समष्टि वृद्धि की अधिकतम संभव सीमा है और पोषण क्षमता कहलाती है। यदि समष्टि संख्याएँ के से अधिक हैं तो समष्टि वृद्धि दर ऋणात्मक हो जाती है और समष्टि संख्याएँ घट जाती हैं। समष्टि की गतिकी का विभेदक समीकरण द्वारा वर्णन किया जाता है। Dn बटे dt बराबर आर एन बराबर आर शून्य एन गुणा एक माइनस एन बटे के। जीवन वृत्त विभिन्नता। उपलब्ध आवास का उपयोग करके जीव सर्वाधिक दक्ष जनन युक्ति की ओर विकास करते हैं। कुछ जीव अपने जीवन काल में केवल एक बार प्रजनन करते हैं।
उदाहरण के लिए प्रशांत महासागरीय सामन मछली, बाँस आदि। और कुछ जीव अपने जीवन में कई बार प्रजनन करते हैं। उदाहरण के लिए अधिकांश स्तनधारी और पक्षी। जीव का विकास जीवीय तथा अजीवीय कारकों पर निर्भर करता है। समष्टि पारस्परिक क्रियाएँ। समुदाय विभिन्न प्रजातियों की पारस्परिक क्रिया समष्टियों का समूह है। जंतुओं की समष्टि एक दूसरे तथा अपने वातावरण से कई तरह से पारस्परिक क्रिया करती है। समष्टि की प्राथमिक पारस्परिक क्रियाओं में से एक पारस्परिक क्रिया अपने वातावरण तथा अन्य समष्टियों के साथ है, जिसका कारण भरण व्यवहार है। सहभोजिता दो विभिन्न प्रजातियों के बीच साहचर्य है, जहाँ एक प्रजाति को लाभ होता है और दूसरी प्रजाति को न लाभ होता है, न हानि। अंतरजातीय परजीविता विभिन्न प्रजातियों के दो जीवों के बीच एक साहचर्य है, जहाँ एक प्रजाति को हानि होती है या वो मर जाती है और दूसरी अप्रभावित रहती है। प्रजातियों के बीच पारस्परिक क्रिया के लक्षण हैं परभक्षण, स्पर्धा, परजीविता, सहभोजिता, सहोपकारिता। परभक्षण। अलग अलग प्रजातियों के दो जीवों के बीच सहजीवी संबंध का रूप, जिसमें एक शिकारी के रूप में कार्य करता है, जो शिकारी के रूप में कार्य करने वाले दूसरे जीव का शिकार करके भक्षण करता है। परभक्षण एक प्रक्रिया है जो पारिस्थितिकी समुदायों में प्रजातियों के वितरण, उनकी प्रचुरता और विविधता को प्रभावित करने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। सफल परभक्षण शिकारी के समष्टि आकार में वृद्धि करता है और शिकार के समष्टि आकार को घटित करता है। शिकार समष्टि पर पड़ने वाले ये प्रभाव अन्य प्रजातियों की प्रचुरताओं को अप्रत्यक्ष रूप से परिवर्तित करते हैं। परभक्षण के ऐसे अप्रत्यक्ष प्रभावों का एक उदाहरण पोषणज सोपान है। पोषणज सोपान तब होता है जब पौधों या अन्य प्रजातियों को जो शिकारी द्वारा प्रत्यक्ष रूप से नहीं खाए जाते हैं, प्रभावित करने के लिए परभक्षण सोपान के प्रभाव खाद्य श्रृंखला में नीचे चले जाते हैं।
परभक्षण उन प्रजातियों की संख्या घटा या बढ़ा सकता है जो समुदाय में एक साथ रहती हैं। ये पर्यावरण की अनुकूल तथा पसंदीदा शिकार प्रजातियों की प्रतिस्पर्धी स्थिति पर निर्भर करता है। स्पर्धा। सीमित आवश्यक संसाधन के लिए जीवों के बीच संघर्ष स्पर्धा है। आंतरजातीय स्पर्धा तब होती है जब समान प्रजाति के जीव एक ही समय पर समान संसाधन का उपयोग करते हैं। अंतरजातीय स्पर्धा तब होती है जब समान प्रजाति के जीव एक ही समय पर समान संसाधन का उपयोग करते हैं। स्पर्धी अपवर्जन तब होता है जब एक प्रजाति संसाधन प्राप्त करने में दूसरी प्रजाति से बेहतर होती है। इस तरह समय के साथ साथ घटिया स्पर्धी अंततः समुदाय से विलुप्त हो जाते हैं। संसाधन विभाजन तब होता है जब दो प्रजातियाँ अलग अलग तरीके से संसाधन का उपयोग करना शुरू करती हैं। इस तरह दोनों प्रजातियाँ सह अस्तित्व के लिए सक्षम होती हैं। परजीविता। परजीविता में एक व्यष्टि जीव परजीवी अपने पोषक से प्राप्त पोषक तत्वों की खपत करता है। फलस्वरूप पोषक का स्वास्थ्य कमज़ोर हो जाता है। कई स्थितियों में परजीवी पोषक जीव में रोग उत्पन्न कर सकते हैं। इस स्थिति में उन्हें रोगजनक माना जाता है। हम परजीवियों को दो श्रेणियों में विभाजित करते हैं। अतः परजीवी जीव जो अपने पोषक के शरीर के भीतर रहते हैं। अंतः परजीवी के उदाहरण हैं फ्लूक, फीताकृमि, कवक, जीवाणु और प्रोटोजोआ। बाह्य परजीवी जीव जो अपने पोषक के शरीर के बाहर रहते हैं और आहार पूर्ति करते हैं। बाह्य परजीवी में कलनी यानी टिक्स एवं जूं, पौधे, प्रोटोजोआ, जीवाणु और कवक शामिल हैं। पौधे और जंतु आमतौर पर पोषकों के रूप में कार्य करते हैं।
परजीवी संचरण। सभी परजीवियों के लिए पोषक एक आवास के द्वीप के रूप में मौजूद है, लेकिन द्वीप एक सीमित अवधि तक रहता है और परजीवी वर्तमान पोषक के मृत होने से पहले एक नया पोषक खोज लेते हैं। नए पोषक तक संचरण या तो प्रत्यक्ष रूप से या एक वाहक के द्वारा हो सकता है। प्रत्यक्ष संचरण में परजीवी बिना किसी मध्यवर्ती जीव के एक पोषक से समान प्रजाति के एक दूसरे पोषक तक पहुँचता है। वाहक संचरण में मध्यवर्ती जीव वाहक परजीवी को एक पोषक से अगले पोषक तक स्थानांतरित करता है। सहभोजिता। सहभोजिता दो जीवों के बीच संबंध है, जहाँ एक जीव को लाभ होता है और दूसरा अप्रभावित रहता है। उदाहरण के लिए, मुक्ता मीन शिकारियों से बचने के लिए समुद्री खीरे का उपयोग करती है। मुक्ता मीन समुद्री खीरे की गुदा में रहती हैं। ये पहले निचले भाग पर स्थित छिद्र में आश्रय लेती हैं, ताकि इसका सिर बाहर निकल सके। जब मुक्ता मीन का शिकारी निकट आता है तो ये अपना सिर इसके अंदर कर लेती हैं, ताकि इसका पता न लगाया जा सके। समुद्री खीरा इस गतिविधि से अप्रभावित रहता है। सहोपकारिता। सहोपकारिता दो अलग अलग प्रजातियों के जीवों के बीच साहचर्य है, जिसमें दोनों जातियों को लाभ होता है। सहोपकारी व्यवस्था प्रायः व्यापक रूप से भिन्न जीविका आवश्यकताओं वाले जीवों के बीच विकसित होते हैं। नाइट्रोजन स्थिरीकरण जीवाणु और लेग्यूमिनस पौधों के बीच सहभागिता एक उदाहरण है। इसी तरह गाय और रुमेन जीवाणु के बीच साहचर्य है। पाचन तंत्र में रहने वाले जीवाणु गाय द्वारा खाए गए पौधों को पचाने में मदद करते हैं। पेड़ की जड़ों और कुछ कवकों के बीच साहचर्य प्रायः सहोपकारी होते हैं।
क्या आप जानते हैं? कवक पारिस्थितिकी तंत्र के अलग अलग घटकों के बीच संतुलन बनाने के लिए आवश्यक हैं और जीवन के स्थायित्व एवं निरंतरता की गारंटी हैं। कुछ कवक एंजाइम और अम्ल स्रावित करते हैं, जिनसे रोगों का उपचार करने में मदद मिलती है, जैसे कि पेनिसिलियम कवक, जो एंटीबायोटिक पेनिसिलिन उत्पन्न करते हैं। सारांश। आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। प्रकृति में दो संकुल हैं, अन्योन्याश्रित पारस्परिक अभिक्रिया और परस्पर संबद्ध संस्थाएँ, जीव तथा पर्यावरण। शब्द अजैव पारिस्थितिकी तंत्र के निर्जीव या भौतिक घटकों को संदर्भित करता है। प्रक्रिया जिसके द्वारा जीव विविध बाह्य दशाओं के तहत अपेक्षाकृत स्थिर आंतरिक पर्यावरण बनाए रखते हैं, समस्थापन कहलाती है। जंतु या पौधे जिनके शरीर के भीतर की कुछ दशाएँ बाह्य परिवर्तनों के साथ बदलती रहती हैं, समरूपी कहलाते हैं। प्रवास एक क्रियाविधि है जिसके द्वारा जीव दबावपूर्ण आवास से अस्थायी रूप से अधिक अनुकूल दूसरे आवास में चले जाते हैं। मेढकों एवं कुछ सरीसृपों, ध्रुवीय भालुओं में शीत निष्क्रियता तथा कुछ घोंघों और मछलियों में ग्रीष्म निष्क्रियता आदि निलंबन के उदाहरण हैं। किसी पर्यावरण के अधिक अनुकूल बनने के लिए जीव के व्यवहार, कार्यिकी एवं संरचना में समायोजन या परिवर्तन अनुकूलन कहलाता है। किसी स्थान पर पाई जाने वाली प्रजाति के सभी व्यष्टि समष्टि बनाते हैं। पराक्रम जो एक विशिष्ट क्षेत्र की समष्टि के घनत्व को परिवर्तित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, वे जन्म दर, मृत्यु दर, आप्रवासन एवं उत्प्रवासन हैं। परभक्षण, स्पर्धा, परजीविता, सहभोजिता और सहोपकारिता प्रजातियों के बीच पारस्परिक क्रिया के लक्षण हैं।